C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा एक की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी।
अध्याय चार। रानी भी। पृष्ठ संख्या सोलह। मिलकर पढ़िए। इस पृष्ठ पर तीन चित्र दिए गए हैं। इन चित्रों में दो लड़कियाँ खेल रही हैं और अपने बाल भी काढ़ रही हैं।
मिलकर पढ़िए।
रमा और रानी दो बहनें हैं। रानी हमेशा रमा के साथ रहती है।
रमा ने अपने बालों में कंघी की। रानी ने भी अपने बालों में कंघी की।
रमा ने चप्पल पहनी, रानी ने भी चप्पल पहन ली। पृष्ठ संख्या सत्रह। इस पृष्ठ पर कुछ चित्र दिए गए हैं। दो लड़कियाँ बस्ता टांगे स्कूल जाने की तैयारी में हैं। दूसरे चित्र में माँ अपनी बच्चियों को स्कूल भेज रही हैं।
रमा ने अपना बस्ता उठाया। रानी ने भी एक झोला उठा लिया।
रमा स्कूल जाने लगी। माँ ने रानी को स्कूल नहीं जाने दिया। रानी अभी बहुत छोटी है।
माँ ने रानी को समझाया, रानी बेटी, तुम अभी बहुत छोटी हो, थोड़ी सी बड़ी हो जाओ, तब तुम भी स्कूल चली जाना।
साभार। बरखा क्रमिक पुस्तक माला NCERT पृष्ठ संख्या 18।
एक, अनुमान लगाकर शब्दों के साथ चित्रों को जोड़िए।
इस पृष्ठ पर जो चित्र दिखाए गए हैं उनमें बस्ता, झोला, रानी, रमा, चप्पल, स्कूल, कंघा और बाल हैं।
इन चित्रों को जिन शब्दों से मिलाना है, वह बस्ता, झोला, रानी, चप्पल, रमा, स्कूल, कंघा और बाल हैं।
दो, एक बार फिर से अनुमान लगाकर अपने शिक्षक के साथ रानी भी कहानी को पढ़िए।
तीन, यह कहानी दो बहनों की है, उनके नाम बताइए।
पृष्ठ संख्या 19। उन दोनों बहनों के नाम लिखिए।
रानी, रमा।
चार, क्या रानी रमा के साथ स्कूल गई?
हाँ, रानी रमा के साथ स्कूल गई। नहीं, रानी रमा के साथ स्कूल नहीं जा पाई।
जो सही उत्तर है, उस पर सही का निशान लगाइए। बातचीत के लिए।
एक, रानी रमा के साथ स्कूल क्यों जाना चाहती थी?
दो, माँ ने रानी को स्कूल क्यों नहीं जाने दिया?
खोजें जानें।
अपने परिवार के लोगों से बातचीत कीजिए और जानिए कि उनका स्कूल कैसा था।
उनके स्कूल का चित्र उनकी सहायता से बनाइए और कक्षा में सभी के साथ साझा कीजिए।
यह भी साझा कीजिए कि आपको उनके स्कूल में और अपने स्कूल में क्या अंतर दिखाई देता है।
शिक्षण संकेत।
रानी भी की कहानी में आए शब्दों की सहायता से बच्चों को र और ल की ध्वनि और आकृति यानी अक्षर से परिचित कराएँ, जैसे रमा, रानी, चप्पल, बाल, झोला आदि।
बच्चों से भी इन ध्वनियों वाले शब्द अवश्य पूछिए।
पृष्ठ संख्या 20।
शब्दों का खेल।
एक, यहाँ दिए गए शब्दों को सुनिए। बताइए कि पहली ध्वनि कौन सी है, दूसरी ध्वनि कौन सी है।
नाना, नानी, काका, काकी, मामा, मामी, माँ, रमा, रानी, बाल, झोला।
दो, नीचे दिए गए अक्षरों की ध्वनि पहचानने और लिखने का अभ्यास कीजिए।
न, क, म, प, र, ल,
तीन, यहाँ दी गई ध्वनियों को सुनिए।
का, पा, ना, मा, रा, ला।
बताइए क, प, न, म, र और ल के अतिरिक्त आपको कौन सी ध्वनि सुनाई दे रही है?
चार, अब आ लिखने का प्रयास कीजिए। आ। शिक्षण संकेत। बच्चों को नाना, नानी, काका, काकी, मामा, मामी आदि शब्दों की न, क, म और प ध्वनियों एवं आकृतियों से परिचित कराएँ। का, पा, ना, मा के माध्यम से आ की ध्वनि और आकृति एवं आ की मात्रा आ से परिचित कराएँ।
पृष्ठ संख्या 21।
पाँच, यहाँ दिए गए चित्रों के नाम लिखिए और पढ़ने का प्रयास कीजिए।
यहाँ कुछ चित्र दिए गए हैं। आलू, आम, रमा, दाग। चित्रकारी और लेखन।
माँ, पिता, मामा, मामी, नाना, नानी, मित्र, दीदी, भैया आदि का कोई चित्र बनाइए। चित्रों के साथ कुछ शब्द लिखने का प्रयास भी कीजिए।
शिक्षण संकेत।
बच्चों से पूछें कि उन्होंने क्या बनाया है।
उनके द्वारा बोले गए वाक्यों को उनके चित्रों के बराबर में लिखें।
बच्चों को कुछ शब्द लिखने के लिए प्रोत्साहित करें।
पृष्ठ संख्या 22। शब्दों का खेल।
दिए गए अक्षरों को जोड़कर अपने शब्द बनाइए।
क, प, न, र, म, का, पा, ल, ना, मा, दा, ला।
जैसे एक नाना,
दो, काम, प्रश्न और पहेली।
मेरे पिता के पिता मेरे रिक्त स्थान।
मेरी सहेली बड़ी प्यारी, उसका नाम बूझो तो जाने। मेरे नाम का उल्टा उसका नाम। मैं हूँ नीरा तो वो है रिक्त स्थान।
नीना की नानी का उल्टा है रिक्त स्थान।
पृष्ठ संख्या तेईस। चित्र और बातचीत।
पेंसिल।
शिक्षण संकेत।
बच्चों से पूछें कि चित्र में पेंसिल से क्या-क्या बनाया गया है।
वे पेंसिल से क्या-क्या बनाते हैं?
बच्चों से कहें कि वह पेंसिल से अपनी पसंद का कोई चित्र बनाएँ।
इस पृष्ठ पर जो चित्र है उनमें है पतंग, बिंदु, घर, दरवाजा, गुब्बारा, गमला, चौरस, पहिया, रेखा, गोला। पृष्ठ संख्या 24।
रंग भरिए।
इस पृष्ठ पर एक चित्र है जिसमें रंगोली बनी हुई है।
शिक्षण संकेत।
बच्चों को रंगोली में अपने मनपसंद रंग भरने के लिए प्रोत्साहित करें।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा 1 की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी। वाचन स्वर असर नवाज उस्मानी और सुम्बुल शकील। तकनीकी निर्देशन बटी लैंग लिंगदोह। ध्वन्यांकन मयंक कुमार। निर्माण सहायक तनु गुप्ता। निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.